जितने आप aam aadmi party के नेताओं को डालोगे जेल में, उससे सौ गुना नेता इस ये देश पैदा करेगा। कल 12 बजे मैं अपने सभी नेताओं के साथ BJP हेडक्वार्टर आ रहा हूं, जिसको आपको जेल में डालना आप जेल में।
नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। राजधानी दिल्ली से बड़ी खबर है, swati maliwal के साथ मारपीट और बदसलूकी के मामले में arvind kejriwal के PA Bibhav Kumar को बड़ाझटका लगा है कोर्ट से। दरअसल कोर्ट ने उनकी अग्रिम जमानत याचिका को खारिज कर दिया है। ये बहुत बड़ाझटका न सिर्फ arvind kejriwal के PA Bibhav Kumar बल्कि इसी के साथ arvind kejriwal के लिए भी है। जिस तरीके से जो दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष है swati maliwal, उनके साथ मारपीट का ये मामला शीश महल के भीतर हुआ, उसके बाद Bibhav Kumar को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार किया और अब अग्रिम जमानत याचिका दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट ने खारिज कर दी है। ये बड़ी खबर इस पूरे मामले को लेकर सामने आ रही है। यानी जिस तरीके से arvind kejriwal, उनकी पूरी पार्टी Bibhav Kumar को बचाने की कोशिश कर रही है, इन सब के बीच ये बहुत बड़ाझटका arvind kejriwal को लगा है। और यही वजह है कि Kejriwal ने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, जहां पर उन्होंने अपनी बौखलाहट कहीं ना कहीं एक तरीके से दिखाई है। जिस तरीके से Kejriwal BJP पर बरसे हैं और कहा है कि BJP aam aadmi party के पीछे पड़ गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, arvind kejriwal तो यहां तक कह रहे हैं कि कल 12 बजे BJP हेडक्वार्टर वो पहुंचेंगे। तमाम जो aam aadmi party के बड़े लीडर हैं उनके साथ वो BJP हेडक्वार्टर जाएंगे और वहां पर जिन नेताओं को गिरफ्तार करना है, जिन नेताओं को जेल डालना है, आप जेल डाल सकते हैं। इस तरीके से अपनी बौखलाहट arvind kejriwal ने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए जाहिर की है। उन्होंने इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में Bibhav Kumar का भी जिक्र किया और इसी के साथ raghav chadha, सौरभ भारद्वाज और आतिशी का जिक्र करते हुए कहा कि अब इन्हें भी जेल में डालने की तैयारी BJP कर रही है। जिस तरीके से मुझे जेल में डाला, मनीष सिसोदिया को जेल में डाला, इस तरीके से BJP जो है वो हमारे कामों से घबराई हुई है। ये तमाम आरोप जो है उल्टा BJP पर जो है Kejriwal ने लगाए हैं। तो जाहिर तौर पर arvind kejriwal की परेशानी इस पूरे मामले को लेकर कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है, ये साफ तौर पर उनके बयानों से समझा जा सकता है। उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, फिर चाहे वो आतिशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, फिर चाहे उसके बाद अब arvind kejriwal का इस तरीके से कैमरे पर आना और ये तमाम बयान देना और ये कहना कि दरअसल मैं अपने सभी नेताओं के साथ 12 बजे BJP हेडक्वार्टर आ रहा हूं, जिसे आप जेल में डालना चाहते हैं जेल में डाल दो। क्या कुछ अरविंद Kejriwal ने इस पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा है, सुनिए।
लोग देख रहे हो कि किस तरह से aam aadmi party के पीछे पड़ गए हैं ये लोग। एक के बाद एक, एक के बाद एक ये हमारे नेताओं को जेल में डालते जा रहे हैं। इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया, मनीष सिसोदिया को जेल में डाल दिया, सत्येंद्र जैन को जेल में डाल दिया, Sanjay Singh को जेल में डाल दिया, आज मेरे PA को जेल में डाल दिया। अब ये कह रहे हैं raghav chadha अभी अभी लंदन से लौटे हैं, कह रहे हैं raghav chadha को भी जेल में डालेंगे। थोड़े दिन में कह रहे हैं सौरभ भारद्वाज को भी जेल में डालेंगे, आतिशी को भी जेल में डालेंगे। मैं ये सोच रहा था कि ये हम सब लोगों को जेल में क्यों डालना चाहते हैं, हमारा कसूर क्या है? हमारा कसूर ये है कि हमने दिल्ली के अंदर गरीब बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम किया, सरकारी स्कूल शानदार बनाए, ये नहीं बना सकते, इसलिए ये सरकारी स्कूल दिल्ली के रोकना चाहते हैं। हमारा कसूर ये है कि हमने दिल्ली के अंदर मोहल्ला क्लिनिक बनाए, सरकारी अस्पताल बनाए, लोगों के लिए फ्री दवाई का इंतजाम किया, अच्छे इलाज का इंतजाम किया, ये नहीं कर पा रहे, इसलिए ये दिल्ली के अस्पतालों को और मोहल्ला क्लिनिक को और इलाज को रोकना चाहते हैं। हमारा कसूर ये है कि पहले दिल्ली में 10-10 घंटे बिजली के पावर कट लगते थे, हमने 24 घंटे बिजली कर दी, ये उस बिजली को रोकना चाहते हैं। हमारा कसूर ये है कि हमने दिल्ली वालों की बिजली फ्री कर दी, ये फ्री बिजली बंद करना चाहते हैं। इन लोगों के बस की बात नहीं है फ्री बिजली करना, ये हमारा कसूर है। मैं प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहता हूं, प्रधानमंत्री जी आप ये जेल जेल का खेल खेल रहे हो, कभी एक को जेल में डालते हो, कभी मनीष सिसोदिया को, कभी arvind kejriwal को, कभी Sanjay Singh को। कल मैं 12 बजे अपने सभी बड़े नेताओं के साथ, एम एल एज, एम पीज, सबके साथ 12 बजे BJP हेडक्वार्टर आ रहा हूं। जिस जिसको आप जेल में डालना चाहते हो आप जेल में डाल लो, एक साथ जेल में डाल दो। आपको लगता है कि आप aam aadmi party के नेताओं को जेल में डाल के aam aadmi party को क्रश कर दोगे? ऐसे aam aadmi party क्रश नहीं होने वाली। आप एक बार जा डाल के देख लो। aam aadmi party एक विचार है जो पूरे देश के अंदर लोगों के दिल में चला गया है। जितने आप aam aadmi party के नेताओं को डालोगे जेल में, उससे 100 गुना नेता इस ये देश पैदा करेगा। कल 12 बजे मैं अपने सभी नेताओं के साथ BJP हेडक्वार्टर आ रहा हूं, जिसको आपको जेल में डालना आप जेल में।
तो याद रहे ये वही arvind kejriwal हैं जब कुछ दिन पहले जब 13 मई को swati maliwal के साथ ये पूरी घटना हुई, उसके बाद arvind kejriwal से जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान लखनऊ में मीडिया कर्मियों ने ये सवाल पूछा कि swati maliwal के मामले पर आप क्या कहोगे, तो Kejriwal कांपने लगे थे। Kejriwal ने माइक साइड कर दिया था और अखिलेश यादव ने फिर मोर्चा संभाला था। लेकिन आज ये अरविंद Kejriwal Bibhav Kumar का जिक्र कर रहे हैं और कह रहे हैं कि वो निर्दोष हैं, उन्हें जानबूझकर इस तरीके से जेल में डाला जा रहा है। साथ ही raghav chadha जो आज ही उनसे मिलने के लिए पहुंचे हैं, उनका भी जिक्र किया कि उन्हें भी जेल, जेल में डालने की साजिश है। लेकिन इसी के साथ मैं आपको जानकारी दे दूं कि Bibhav Kumar जिनकी गिरफ्तारी हुई है इस पूरे मामले को लेकर, जो कि arvind kejriwal के PA हैं, और उन्हें जब कोर्ट में पेश किया गया, अग्रिम जमानत याचिका को उनकी खारिज किया गया, तो कोर्ट में वो वीडियो क्लिप भी चलाई गई है, जो वीडियो क्लिप सामने आई थी जिसमें swati maliwal सबक सिखाने की बात कर रही थी, जिसमें वो कह रही थी कि मुझे टच मत करिए वरना मैं नौकरी खा जाऊंगी, इस तरीके की बातें वो कर रही थी। तो वो तमाम जो वीडियो क्लिप है वो कोर्ट में चलाई गई है, जिसके बाद Bibhav Kumar की ये जमानत याचिका जो है इसे पूरी तरीके से खारिज कर दिया गया है। लेकिन इस मामले को लेकर BJP के तमाम नेता और साथ ही पूर्व में aam aadmi party का भी हिस्सा कई नेता रहे हैं, फिर चाहे वो, आ, BJP की जो प्रवक्ता है शाजिया इल्मी हो, वो लगातार इस पूरे मामले पर बयान दे रही है और swati maliwal को लेकर उनका साफ तौर पर यह कहना है कि इस पूरे मामले, आ, की जानकारी, यानी इस तरीके से महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार aam aadmi party में होता है, इसकी जानकारी उन्हें पहले से ही थी। इतना ही नहीं, शाजिया इल्मी ने तो arvind kejriwal के PA Bibhav Kumar की तुलना जो है वो संदेश खाली केस के जो आरोपी है शाहजहां शेख उनसे कर दी और उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ठीक वैसा ही घटनाक्रम है जैसा कि पश्चिम बंगाल के संदेश खाली में देखने को मिला और वहां की mamata banerjee यानी मुख्यमंत्री ने आप पूरी तरीके से आरोपी को बचाने की कोशिश की, तो वही कुछ नजारा यहां पर भी देखने को मिल रहा है। शाजिया इल्मी ने क्या कुछ कहते हुए arvind kejriwal की पार्टी पर हमला बोला है और कहीं ना कहीं आईना दिखाने की कोशिश की है aam aadmi party को, सुनिए।
आखिर इतना वक्त क्यों लगा हिरासत में? क्यों Kejriwal जी उनको प्रोटेक्ट कर रहे थे? ये ताज्जुब की बात नहीं है कि विभव सीएम रेसिडेंस में, यानी कि सुल्तान साहब के शीश महल में आराम करते हुए पकड़े गए हैं, यानी कि Kejriwal जी उनको अब तक संरक्षण दे रहे थे। ये दिल्ली के शाहजहां हैं। जिस तरह से संदेश खाली में आपने देखा था ममता जी से संरक्षण दे रही थी, ये वही हाल दिल्ली का है और बाकायदा बचाया जा रहा है। ये साफ जाहिर है कि Kejriwal इसके लिए जिम्मेदार हैं और उन्हीं के कहने पर विभव ने ये मारपीट और बदसलूकी की है। सोचिए, इतने संगीन इल्जाम लगे हैं, मारपीट की बात आई है सामने, उसके मेडिकल रिकॉर्ड भी सामने आ गए हैं आज, जिसमें साफ तौर से जाहिर है कि वो जो घाव हैं वो पूरे जिस्म में है और थप्पड़ जो मारा गया था उसके निशान अभी तक हैं।
और उसको बचाया जा रहा है उस इंसान को। और जो महिला, जो बाकायदा उनकी पुरानी साथी, 20 साल पुरानी साथी है, उसको कसूरवार ठहराया जा रहा है, उसको बदनाम किया जा रहा है, उसके बारे में भद्दी भद्दी बातें कही जा रही हैं, झूठ मूठ के वीडियोस तोड़ मरोड़ के किए जा रहे हैं। ये वीडियोस कहाँ थे पहले दिन 13 मई को, 14 मई को ये वीडियोस कहाँ थे? लेकिन जब पुलिस पहुँची swati maliwal के पास ये जानने के लिए उसकी तबीयत कैसी है, वो सुरक्षित है कि नहीं, और जब उसका बयान दर्ज हुआ है और जब एफआईआर आई है, तो मैंने पहले ही कहा था इस तरह के वीडियो आने लगेंगे। दरअसल aam aadmi party का ये पूरा टूल किट है, ये पूरा उनका एपरेटस है। और लोग कहते हैं ना कि हर जगह कोई ना कोई डर्टी ट्रिक्स डिपार्टमेंट होता है हर एक ऑर्गेनाइजेशन में, तो पूरी की पूरी aam aadmi party ही डर्टी ट्रिक्स डिपार्टमेंट ही है। और इसीलिए उन्होंने जानबूझकर वीडियो को तोड़ मरोड़ कर, अ, बाहर लाया है ताकि स्वाति की बदनामी हो। लेकिन मैं आपको बता दूँ, इतना झूठ बोलता है ना इंसान तो पकड़ा जाता है। आतिशी जी ने कितने झूठ बोले हैं। उन्होंने क्या कहा कि ये सारे बयान जो Sanjay Singh ने दिए थे और उन्होंने माना था कि दुर-, दुर्घटना हुई है और दुर्व्यवहार हुआ है, तो उन्होंने इसमें क्या कहा था कि arvind kejriwal ने पूरा इसका संज्ञान लिया है और इस पे कार्रवाई होगी। लेकिन आतिशी तो कह रही हैं कि विभव का प-, वर्जन लिया नहीं गया था, यानी कि आ-, या तो Sanjay Singh तब झूठ बोल रहे थे या आतिशी अब झूठ बोल रही हैं। और आतिशी देखिए अपने मंत्री पद को बचाने के लिए एक दूसरी महिला पर इतने झूठे इल्जाम लगाने के लिए क्या कुछ कर रही हैं, ये उनका, उनकी, उनकी मक्कारी, उनकी आँखों से, उनके होठों में जो शब्द निकल रहे हैं वो साफ झलक रही है। उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा देखिए तस्वीरें, जो वीडियो आया है जो उन्होंने ही निकाल कर बाहर किया है, उसमें, अ, जो स्वाति हैं उनके कपड़े फटे हुए नहीं हैं। लेकिन अगर आप एफआईआर देखेंगे, स्वाति ने जिक्र ही नहीं किया इसका कि उनके कपड़े फटे थे। उन्होंने कहा था उनकी शर्ट जो थी ऊपर चली गई थी, उनके बटन खुल गए थे। उन्होंने तो कभी ये कहा ही नहीं कि उनके कपड़े फटे थे। फिर आतिशी जी क्या करती हैं, और चालाकी करती हैं। जितनी और चालाकी करती हैं ना उतनी ही फंसती हैं। उन्होंने क्या कहा, देखिए इन तस्वीरों को, जो वीडियो बाहर आ रहा है इसमें खून निकल नहीं निकल रहा है। और तो स्वाति ने तो कहा ही नहीं था खून निकला है। आप पूरी एफआईआर पढ़ेंगे तो कहाँ जिक्र है खून निकलने का या सर में चोट आने का। उन्होंने कहा था वो गिर गई थी, लेकिन कभी उन्होंने ये तो नहीं कहा था कि उनका माथा फट गया था और खून निकल रहा था। तो आतिशी ने जो ज्यादा कर दिया, ये जो लीपा पोती करने में जो कवर अप वो कर रही हैं, दरअसल वो अपने झूठ अब के, के, के भार के तले पूरी aam aadmi party के अंदर के अंदर की जो दलदल है ना, उस, उस दलदल में खुद aam aadmi party ही फंस रही है, धस रही है।
तो कोर्ट के मामलों से लेकर अरविंद Kejriwal जो है वो कहीं ना कहीं चुनावी रैलियों तक अब फंसते नजर आ रहे हैं। जिस तरीके से एक के बाद एक अरविंद Kejriwal की मुश्किलें बढ़ रही हैं, एक तरफ उनके PA की गिरफ्तारी, उसके बाद क्या कुछ खुलासे PA के जरिए इस पूरे मामले पर होंगे, इस पर सबकी नजरें हैं। तो वहीं पर अरविंद Kejriwal का मीडिया के सामने आना और कैमरा पर यह कहना कि दरअसल वो BJP हेडक्वार्टर जाएंगे, जिनको गिरफ्तार करना है कर लीजिए, raghav chadha, इसके अलावा सौरभ भारद्वाज, आतिशी को गिरफ्तार करने की तैयारी है। तो वहीं BJP का ये पलटवार करना जाहिर तौर पर अरविंद Kejriwal जो सिर्फ एक जून तक के लिए जेल से बाहर छूटे हैं, अब कहीं ना कहीं उनके लिए ये कहीं ना कहीं दिल्ली में जो फिलहाल चुनावी घमासान है ये एक तरीके से दलदल बनता जा रहा है, जिसमें वो सिर्फ और सिर्फ फंसते ही नजर आ रहे हैं। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।